Hello everyone, welcome to AzuCATion, India's Most Trusted Education Brand. So this one is a daily dose DILR 3. As you know, अगर आप पहले से हो तो आपको पता है कि डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, आप उसके थ्रू जाके डेली डोज को एज ए क्विज फॉर्मेट में दे सकते हो, या जब यहाँ पे वीडियो सॉल्यूशन स्टार्ट होगा तो क्वेश्चन को पॉज करके, वीडियो को पॉज करके क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं डेली डोज DLR 3। आपको कमेंट करके ये भी बताना है कि कितने टाइम पे आपने क्वेश्चन को सॉल्व किया है, आपसे सॉल्व हुआ या नहीं।
Think cat. Think azucation.
Hi, let's solve one of the best question of linear arrangement in which you know some people are facing north and some people are facing south. तो मैं चाहता हूं कि कुछ लोग इधर देख रहे हैं, कुछ लोग उधर देख रहे हैं। Is one of the confusing question जो हमेशा दिखता है। I want कि please pause the video and try this best question of linear arrangement. I hope you have pause the video and question solve किया होगा। So this one is a data, हम प्लॉट करते हैं और क्वेश्चन को देखते हैं। इसमें वन ऑफ द इंफॉर्मेशन क्या दिया हुआ है, some are facing south and remaining are facing north and no two person sitting adjacent facing the south. दो साउथ वाले एक साथ नहीं बैठे हुए हैं। अब अगर आप डेटा को पढ़ोगे 1 2 3 4 5 6 7, तो 1 2 3 4 एंड 7 they are just information, आप उससे कुछ भी प्लॉट नहीं कर सकते हो। But when you club the data 5 और 6 you get actually data, आप इसे प्लॉट कर सकते हो। I is the immediate left of N and one of them is the end. देखो एन के लेफ्ट में कौन सा है, अगर मैं मान लूं आई है, मान लो एन के लेफ्ट में आई है, ये नीचे देख रहा है, या एन ऊपर देख रहा है कि लेफ्ट में आई है, and this one is the one of the end. अगर आपको पता है कि ये वन ऑफ द एंड पे आपका है, ये इसके क्या है, लेफ्ट में है, लेफ्ट में और कोई नहीं हो सकता because I is the end. यहां भी कुछ नहीं हो सकता, I is the end. But यहां लिखा है G is the left of N. देखो एन के लेफ्ट में आई, इफ एन इज के लेफ्ट में आई है और वो वन ऑफ द एंड है तो जी तो लेफ्ट में हो ही नहीं सकता। तो अगर हम मैं दोनों डेटा को मर्ज करूं तो हमें एक बात तो पता चल जाती है कि boss N 1 2 3 4 5 6 7 8, N should be one of the end. 1 2 3 4 5 6 7 8, N is the one of the end और उसके बगल में आई है। एन ऊपर देख रहा होगा तभी तो लेफ्ट में आई होगा, एन नीचे देखेगा तभी तो लेफ्ट में आई होगा, and G could be anywhere, G कहीं भी हो सकता है, मुझको पता है वो लेफ्ट में है। दूसरी बात देखो आपका क्या है, G is the left of N, I is the one of that. मैंने इसको यूज कर लिया तो मैं इसको हटाता हूं। N who shift left of L, L मतलब यहां पे है कि लेफ्ट में होने का मतलब एल इस डेटा में नीचे देख रहा होगा, यहां एल ऊपर देख रहा होगा, तभी तो उसके लेफ्ट में एन होगा। तो हमने इसको प्लॉट कर दिया। ये जो डेटा 5 और 6 है, एक्चुअली इससे अगर मैं स्टार्ट करूं तो बहुत इजीली सॉल्व होगा।
K and L faces the same direction, K and L दोनों सेम डायरेक्शन में देख रहे हैं, ये मुझको पता है। And M is just opposite, M is just opposite. अगर दोनों नीचे है तो ये मुझको पता है ऊपर है। अब देखो, सिंस मुझको पता है कि दो लोग एक डायरेक्शन में साउथ में नहीं दे सकते हैं कंजुगेटिव, तो ये अगर नीचे देख रहा है तो मुझको पता है आई ऊपर होगा, तो ये मुझको पता चल गया, मैंने इस डेटा को भी यूज कर दिया। अब देखो आई के बारे में कुछ लिखा हुआ है क्या? हाँ, K sit immediate right of H who faces the same direction as I. यहां पे अगर आई ऊपर देख रहा है तो मुझको पता है एच भी ऊपर देख रहा होगा, और एच के राइट में के है, ये मुझको पता है, और जो भी ऊपर देख रहा होगा। तो मैंने तो ये प्लॉट कर दिया, तो इसको मैं यहां हटाता हूं। इस दोनों को एक साथ मुझको लेके आना है, जहां भी जाएंगे वो एक साथ जाएंगे, मुझको पता है। तो मैंने ये लिख दिया। अब देखो जो इंपॉर्टेंट डेटा है, the number of people in the right of M, M अगर नीचे देख रहा है तो इसके राइट का मतलब इधर होगा, ये मुझको पता है। Number of people in the right of K, से राइट ऑफ के, के का राइट इधर होगा। अब देखो अगर मैं इस डेटा को, पहले तो मैं यहां से इसको हटाता हूं, इसको ऊपर लेके जाते हैं। मैं अगर आपसे बोलता हूं कि मान लो एम यहां पे है, मान लिया वो नीचे देख रहा है, तो इसके राइट में कितने लोग हैं? दो लोग। अगर एम के राइट में दो लोग हैं तो के के राइट में तीन लोग होंगे, एक दो तीन, के यहां होगा, ये मुझको पता है ऊपर, और इसके बगल में क्या होगा? एच होगा, ऊपर होगा। ये मैंने प्लॉट किया, अगर मैंने एम को यहां प्लॉट किया तो ऑटोमेटिक के यहां प्लॉट होगा। एम के राइट में दो लोग हैं, के के राइट में तीन लोग हैं, ये देख लो, मैंने मान लिया। M sits second to the right of G. अब second to the right of G, यहां देखो एन है, यहां आई है, जी यहां पे तो नहीं हो सकता है, मतलब ये दोनों कॉन्ट्राडिक्ट हो जाएगा अगर मैंने एम को यहां प्लॉट किया। मतलब मैंने एम को जो प्लॉट किया है वो गलत प्लॉट कर दिया है। मैं फिर से प्लॉट करता हूं। मैं अगर we have 1 2 3 4 5 6 7 8, M को अगर मैं यहां प्लॉट करूं, मुझको पता है एम नीचे है तो राइट में तीन लोग हैं। अब 1 2 3 4 का मतलब के ऊपर होना चाहिए, तभी तो एम के राइट में तीन लोग, के के राइट में चार लोग, जो कि कॉन्ट्राडिक्ट हो गया, नहीं हो सकता है। तो इसको फिर से मैं हटाऊंगा। ऐसा करते हैं, एम को यहां प्लॉट करते हैं। एम के राइट में कितने लोग हो गए? 1 2 3 4, तो के के राइट में पांच लोग होंगे, 1 2 3 4 5। के शुड बी यहां पे, के यहां पे हो सकता है। अगर यहां पे के होगा तो यहां पे एच होगा, इसका मतलब ये भी नहीं हो सकता है। मतलब मैंने जो प्लॉट किया कॉन्ट्राडिक्शन हो गई। अगर मैं एम यहां लिखूं, 1 2 3 4 राइट में है, 1 2 3 4 5 के यहां पे होगा, ये नहीं हो सकता। अगर आप एम को इधर प्लॉट करते हो 1 2 3 4 5, तो यहां पे 1 2 3 4 5 6 के यहां होगा, मतलब ये पूरा का पूरा डायरेक्शन आपका गलत है, आप इसमें प्लॉट नहीं कर पा रहे हो अपना। मतलब आपको काम कहां करना है, आपको काम करना है ऊपर वाले डेटा सेट में। तो ये तो मेरा खत्म हो गया। अब मैं देखता हूं कि कौन सा डेटा सेट सही है। यहां देखो, मुझको पता है, अब इस डेटा सेट में मैं प्लॉट करता हूं, आई का डायरेक्शन मुझको नहीं पता, एज पर रूल हम देख लेंगे आई का डायरेक्शन क्या है। तो अब मैं फिर से देखता हूं, आई सिट यहां तक तो ठीक है, G and L left of N ठीक है, एल नीचे देख रहा है, K L in the same direction, देखो K L in the same direction है, ये मुझको पता है, which is different from M, M का डायरेक्शन ऊपर है, तो हमने ये दोनों देख लिया। Number K sits immediate right of H, ये मुझको नहीं पता है, लेकिन मुझको पता है कि के एच साथ में होंगे एंड एच का सेम डायरेक्शन होगा जो आई का डायरेक्शन है, वो बाद में देखेंगे। तो इसमें मुझको पता है के एच, अगर के ऊपर देख रहा है तो एच इधर दिखेगा, आई का डायरेक्शन भी ऊपर होगा, ये मुझको पता है। अगर एच नीचे देख रहा है तो के भी नीचे देखेगा एंड I का डायरेक्शन नीचे होगा, बट दो लोग एक साथ नीचे नहीं देख सकते हैं। इसका मतलब ये मुझे पता है आई भी ऊपर देख रहा होगा, एच भी ऊपर देखेगा and K in the right होगा। इसे हमें प्लॉट करना है। अब ये तो मैंने निकाल लिया, मतलब सारे डेटा के साथ मुझको पता चल गया कि इनका डायरेक्शन क्या है, K in the right, number of people in the right of M, देखो एम ऊपर देख रहा है, तो अगर मैं एम को यहां प्लॉट करूं, इसके राइट में दो लोग हैं, के के राइट में तीन लोग होने चाहिए, तो के यहां प्लॉट होगा, मुझको पता है, एच यहां प्लॉट होगा, मुझको पता है, ठीक है। मैंने एम को यहां प्लॉट किया है, ये मेरा कंडीशन है। M sit second to the right of G, M second to the right of G है। अब मैं जी को प्लॉट नहीं कर पा रहा हूं कहीं से भी, जी सेकंड राइट यहां पे होना चाहिए, बट यहां पे के है, तो मैंने जो प्लॉट किया है एम, मैंने गलत प्लॉट कर दिया क्योंकि मैं जी को प्लॉट नहीं कर रहा हूं। तो मैं बोलता हूं कि चलो एम को अगर मैं यहां प्लॉट करता हूं, एम के राइट में कितने लोग हैं, एक दो तीन, तो के के राइट में कितने लोग होंगे, चार लोग, एक दो तीन चार, के यहां होगा, मतलब मैंने इसे गलत प्लॉट किया, एम यहां भी नहीं होगा। अगर मैं एम को यहां प्लॉट करता हूं, राइट में कितने लोग हैं, एक दो तीन चार, तो के के राइट में कितने होंगे, पांच लोग, एक दो तीन चार पांच, के के राइट में पांच लोग होंगे। So we have one two three four five, so K should be here, so K यहां पे होगा जो नीचे देखेगा और के के बगल में एच होगा जो ऊपर देखेगा। अब देखो M sit second to the right of G, G के राइट में है, मतलब एम जी दिख रहा है, मैंने इसको प्लॉट कर दिया, M is the second right of G, G के सेकंड राइट में एम है। The number of people in the right of M कितने लोग हैं, one two, one two three four, K के राइट में कितने लोग हैं, वन टू थ्री फोर फाइव, मैंने इस दोनों को प्लॉट कर दिया। J sits two place away from H, H से दो प्लेस अवे है, जे यहां पे है मुझको पता है, and they both different direction, अगर ये ऊपर देख रहा है तो ये मुझको पता है नीचे देख रहा है। एंड मेरा बचा कौन, वी हैव एल, एल आपका नीचे देख रहा है, ये आपको पता है। तो this one is the entire plotting of the sheet, ये आपका entire plotting of the sheet है। एंड इसके बिहाफ पे हम बाकी क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो लेट्स चेक दिस क्वेश्चन, इसको आप कॉपी कर लो, And this one is our seat. इसमें हम लोग क्वेश्चन को करते हैं solve. So let's solve the question. Who sits second to the right of J? J के राइट में सेकंड कौन है? L. Answer of this question is L. Question number 2, देखो इसमें हो क्या रहा है। We have J H, J and H gap एक का है, I and H, I H में भी गैप एक का है, एम और जी के बीच में भी एक का गैप है, एम के के बीच में भी एक का गैप है। बट अगर आप देखोगे तो फर्स्ट पर्सन है जे नीचे देख रहा है, बाकी में फर्स्ट पर्सन ऊपर देख रहे हैं, ये मुझको पता है। So answer of this question is A. Rest में गैप तो सिंपल है, बट यहाँ देखो फर्स्ट पर्सन ऊपर देख रहा है, जे नीचे देख रहा है, तो answer of this question is A. Third, which one is a definitely true? M G in a different direction नहीं, एम और जी डिफरेंट डायरेक्शन नहीं है, ये गलत है। के एंड द जे के बीच में तीन लोग हैं, जे एंड के के बीच में थ्री प्लेसेस अवे है, 1 2 3, ये सही है, दो लोग हैं, थ्री प्लेसेस अवे है। Two people sit between L and H, L और एच के बीच में टू पीपल, ये गलत है, ये गलत है। So answer of this question is C, answer of this question is A and the B, यही हमारा आंसर है। And I hope it is okay. And I want कि आपने इस पजल को पूरा देखा है, आई वांट अगेन आप इसको सॉल्व करो so that you are going to learn many things. Just start from these two points and बाकी आप प्लॉट करो, केसेस बनाओ, निगेट करो, केस कॉन्ट्राडिक्शन होता है तो उसको चेंज करो एंड क्वेश्चन को सॉल्व करो।
Think cat. Think AzuCATion.
कि कैट कंसल्टेंसी बैच का एडमिशन ओपन है, कैट के किसी भी नॉलेज इन्फॉर्मेशन के लिए ये आपको हेल्प करेगा और इसमें कुछ मॉक्स और टेस्ट फ्री हैं। फीस जस्ट 499। एंड हम लोग का फ्रीडम सेल स्टार्ट हो चुका है, तो अगर आप मॉक्स में इनरोल करना चाहते हो अलॉन्ग विद द एजुकैट का मॉक्स, जो हमारा मॉक्स है जिसमें 15 मॉक्स हैं, बाकी बहुत सारे टेस्ट हैं, अलॉन्ग विद दिस आपको बाकी भी अदर इंडिया में जो भी मॉक्स हो रहे हैं वो प्रोवाइड किए जाएंगे with the discussion. Fee just rupees triple nine. For the I T, N I T और बी आई टी स्टूडेंट्स हमारा कंप्लीट जो बैच है practice batch plus mocks just rupees triple nine का है। For the LRDI fee the 2800 under the freedom sale and the complete quant the fees 4000, जिसमें बहुत सारे वीडियोस पहले से अपलोडेड हैं एंड लाइव प्रैक्टिस चलते रहती है। And booster batch which one is the our most shouted batch, जिसमें प्रैक्टिस होता है, मॉक्स होता है, का कॉस्ट जस्ट रुपीज 6000 है। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां पे जाओ, आप अपने कोर्स में इनरोल करो और आप अपना दो बेस्ट। एंड कैट में अगर आपको ओनली LRDI, quant और वीए सब कुछ चाहिए along with the mocks, fee is rupees 12,000। तो दीज आर द इंफॉर्मेशन जो मैं आपको शेयर करना चाहता था under the India's biggest education sale which is we called freedom sale. ये वैलिडिटी बहुत जल्द खत्म हो जाएगी because on the occasion of fifteen August ये आ रहा है, तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक में जाओ, एनरोल करो।
Think cat. Think AzuCATion.